जय श्री कृष्ण दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ paneer kalimirch की रेसिपी, जो कि White Gravy में बनती है। तो चलो, आपको लग रहा होगा कि ये खाने में इतनी अच्छी नहीं होती होगी, बनाने में बहुत मुश्किल होती होगी, तो ये सारी आपकी दिक्कतें दूर हो जाएंगी। बाकी किसी भी रेसिपी मटर पनीर, शाही पनीर से ये रेसिपी सबसे आसान होती है और बहुत स्वादिष्ट होती है। तो सबसे पहले आप कोई भी पैन या कढ़ाई ले सकते हो। अब इसमें हमने लिया है दो हरी मिर्च, इन्हें बीच से काट लेना है, और अदरक के टुकड़े और बड़ी इलायची, छोटी इलायची, तेज़पत्ता, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, दो मीडियम साइज़ का प्याज मोटा मोटा काट करके। और इसी के साथ साथ में यहाँ पर हम लेंगे थोड़ा सा काजू, ये टुकड़ा हुआ यानी कि टूटा हुआ काजू है। आप यहाँ पे तरबूज के बीज भी डाल सकते हो साथ में, बादाम भी डाल सकते हो साथ में। अब यहाँ डाला है एक से डेढ़ ग्लास के लगभग पानी, इसे गैस पे चढ़ाएंगे और उबलने के लिए छोड़ देंगे सात से आठ मिनट के लिए। यहाँ पर मेरे पास पनीर है जो कि मैंने अभी अभी फ्रिज से निकाला है और ये पनीर मैंने घर पर ही बनाया है। तो यहाँ पर देख सकते हो आप, पनीर के मैं टुकड़े कर लूँगी। और पनीर फाड़ना मतलब किस तरीके से फाड़ना है उसकी वीडियो अगर आपको चाहिए तो आपको आई बटन में मिल जाएगी। किस तरीके से मैं हमेशा घर पे ही पनीर फाड़ती हूँ, चाहे रसगुल्ले बनाने हो, रसमलाई बनानी हो, पनीर की सब्ज़ी बनानी हो, भुर्जी बनानी हो, कुछ भी बनाना हो इस तरीके का। यहाँ पर देखो ये सात से आठ मिनट में अच्छे से उबल गया है। मैंने प्लेट से कवर कर दिया था जिससे कि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए काजू वगैरह और बाकी के सारे मसाले जो हैं। तो अब यहाँ पर इसे हमने छान लिया है, पानी हम फेंक देंगे। ये जो तेज़ पत्ता है ये अपना काम कर चुका है और साथ ही साथ हम बड़ी वाली इलायची को भी अब हटा देंगे, फेंक देंगे। छोटी इलायची को हम नहीं फेंकेंगे, उसे इसमें हम बना रहने देंगे। अब यहाँ पर एक चीज़ और है, अब चाहो तो आप ये हरी मिर्च हटा सकते हो, लेकिन उबलने के बाद इनका कलर काफ़ी लाइट हो गया है तो ये आपकी ग्रेवी को बिल्कुल भी डिस्कलर नहीं करेंगी। और अब यहाँ पर जब ये ठंडा हो जाए तो मिक्सी के जार में लीजिए। इसके बाद इसमें एकदम गाढ़ा गाढ़ा दही लीजिए। तो दही को मैंने थोड़ी देर छन्नी के में डाल के रख दिया था जिससे कि उसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। थोड़ा सा बिल्कुल पानी डालना है और ये पनीर के आप टुकड़े डाल सकते हो इसमें, थोड़ा इसे थिकनेस मिल जाएगी। इसे अच्छे से पीस लो। और अब यहाँ पर एक पैन या कढ़ाई ले लेनी है जिसमें भी आपको बनाना हो। इसमें दो चम्मच डालिए आप घी या फिर तेल ले सकते हो। घी डालोगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आ जाएगा। आप paneer kalimirch बना रहे हैं तो इसमें एक चम्मच मोटा कुटा हुआ काली मिर्च लेना है। तो काली मिर्च इसमें बारीक पाउडर नहीं करना है क्योंकि उससे हमारी जो ग्रेवी है वो काली हो जाएगी। अगर आपके पास में सफ़ेद मिर्च है, यानी कि इसी तरीके से जो वाइट पेपर आती है, तो आप उससे डाल सकते हो। अब यहाँ पर हम घी के साथ पहले उसको रोस्ट करेंगे, पनीर काली मिर्च को थोड़ा सा पका लेंगे, इसके बाद इसमें पनीर डाल देंगे और दो हरी मिर्च भी डाल ली है। अब इसे हम एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लेंगे।
और एक बात आपको यहाँ पर टिप बता देती हूँ कि paneer kalimirch बनाने में बस आपको एक बात का ध्यान रखना होता है कि टेस्ट तो आपको सभी चीज़ों का आना चाहिए, लेकिन इसमें ऐसा कोई भी इंग्रेडिएंट नहीं डालना होता है जो इसके कलर को लाल या पीला करे या फिर डिसकलर करे। तो हल्का ब्राउन चलता है, ऑफ वाइट चलता है, लेकिन ऐसे नहीं कि वो लाल हो जाए, पीला हो जाए या ऑरेंज हो जाए या बहुत ज़्यादा ग्रीन हो जाए। तो यहाँ पर देखो हमने पनीर को साइड में हटा लिया है। दूसरी तरफ सरसों का तेल लिया था, तो इसकी जो महक होती है उसे ख़त्म करने के लिए थोड़ा नमक डाला था। और बस इसमें हमने जो ग्रेवी पीस करके रखी हुई है ना, तो इसे डाल देंगे। और अब क्योंकि हमने इसमें दही डाला है तो गैस की फ्लेम को मीडियम रखते हुए हम इसे थोड़ा एक मिनट के लिए बराबर चला लेंगे। वैसे तो दही नहीं फटेगा, गाढ़ा दही है, पतला दही होता है उसके फटने के चांसेस रहते हैं। साथ ही साथ में हमने इसे सारी चीज़ों के साथ में पीसा हुआ है, इसलिए नहीं फटेगा। तो एक बार इस तरीके से ये उबाल पर आ जाए तो अब आपको चलाने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर हमने थोड़ा पानी डाल दिया है, मिक्सी में ही पानी डाल करके रिंस करके, क्योंकि उसमें थोड़ी ग्रेवी लिपटी हुई थी तो हम कुछ भी वेस्ट नहीं करेंगे और हमें थोड़ा पानी चाहिए भी। तो मैं इसे बिल्कुल गाढ़ा बनाऊंगी, जैसे कि रेस्टोरेंट्स या होटल्स में मिलता है पनीर एकदम थिक वाला। और अब यहाँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक आप डाल लो, बहुत हल्का नमक ही डालना क्योंकि हम एक दो जगह नमक डाल चुके हैं। आठ से दस मिनट धीमी आंच पे पकाएंगे जब तक कि तेल ना छोड़ दे। कुछ इस तरीके से जब तेल ऊपर आ जाएगा तो सारा जितना भी हमने हरी मिर्च और ये करा हुआ था ना, फ्राई करके रखा था थोड़ा सा, ये हम इसमें डाल देंगे। आपको ज़्यादा तीखा चाहिए तो आप हरी मिर्च ना डाल करके काली मिर्च भी डाल सकते हो। और यहाँ पर ऊपर से पाउडर। अब इसे एक बार हम अच्छा सा मिक्स दे देंगे। अगर आपको इस स्टेज पर लग रहा हो कि पनीर की जो ये ग्रेवी है ये कम है या गाढ़ी ज़्यादा हो गई है, पतला करना है, तो पानी मत डालिएगा, इसकी जगह पर डालिएगा पका हुआ दूध, यानी कि कच्चा दूध मत डालना। और अगर आपके पास मलाई है या फ्रेश क्रीम है तो उसे आप एक दो चम्मच डाल सकते हो, लेकिन लास्ट में। तो अभी क्या करेंगे हम यहाँ पर इसमें बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, क्योंकि गरम मसाले के नाम पे हमने अभी यहाँ पे कुछ नहीं डाला है, तो हल्का सा टेस्ट तो चाहिए, तो बहुत थोड़ा गरम मसाला डालेंगे, इससे कलर भी ना चेंज हो इसका। अब क्योंकि मैंने इसे सरसों के तेल में बनाया है, रिफाइंड तेल बहुत कम यूज़ करती हूँ, या तो घी में बनाती हूँ, सरसों के तेल में बनाती हूँ मैं खाना। तो यहाँ पर इसकी वजह से इसमें हल्का सा जो तेल जब छूटता है ना, तो ये जो हल्का सा पीलापन आप देख रहे हो ये सरसों के तेल की वजह से। अगर आप रिफाइंड ऑयल में बनाओगे, बटर घी में बनाओगे, तो ये भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो बस देखो दो तीन मिनट के लिए कवर करके पका लिया था और अब हमारा जो ये पनीर है ना एकदम रेडी हो चुका है। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। तो मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ कि इसको किस तरीके से सर्व किया जाता है या प्रेजेंट करना है, कैसे इसकी गार्निशिंग करनी होती है। क्योंकि अब ये इसमें हरी मिर्च तो बिल्कुल नहीं अच्छी, सॉरी हरी धनिया तो इसमें बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, बाकी की पनीर ग्रेवी में तो हम हरी धनिया डालते हैं। तो इसे मैं गार्निश करूँगी थोड़ा सा चिली ऑयल से। तो मैंने क्या किया है, तेल ना लेकर के थोड़ा सा घी को बस हल्का गर्म किया चम्मच में, उसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया और तुरंत इसमें डाल दिया। तो paneer kalimirch बन करके तैयार है। पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिए।